Audio Jungle.
नमस्कार। NEWS20BIHARKIAWAZ में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। खबर बिहार के Samastipur जिला से आ रही है, जहां नगर थाना क्षेत्र का काशीपुर मोहल्ला एक बार फिर गोलियों की तरतराहट से गूंज उठा। वहीं इस गोलीबारी की घटना में एक स्थानीय होटल संचालक भी बुरी तरह जख्मी हो गया, जिसे इलाज के लिए सदर अस्पताल Samastipur में भर्ती कराया गया है, जहां उसका इलाज जारी है। गोली युवक के बाह में लगी है। घटना के बाद सभी युवक घटनास्थल से भाग खड़ा हुए। घायल युवक की पहचान सूरज कुमार के रूप में की गई है, जो काशीपुर हनुमान मंदिर स्थित लखना चौक पर चाय नाश्ता का दुकान चलाता है। वहीं घटना की जानकारी मिलने के बाद घटनास्थल पर पहुंचे नगर थाना अध्यक्ष अरुण कुमार ने घटनास्थल से कुछ खोखे भी बरामद किए हैं। घटना के संबंध में स्थानीय लोगों का कहना है कि दिन के करीब 10 बजे एक निजी कोचिंग का प्रचार गाड़ी लखना चौक पर खड़ा था, जिसे हटाने को लेकर दो पक्षों में विवाद शुरू हो गया। वह दोनों विवाद करते करते घायल व्यक्ति के होटल के सामने आ गया, जिसे होटल संचालक ने दुकान के आगे से हटकर बात करने को कहा। इसी बात पर विवाद कर रहे दोनों पक्षों में से एक पक्ष के युवक ने फोन करके कुछ युवकों को चौक पर बुला लिया और गोलियां चलानी शुरू कर दी, जिसमें होटल संचालक बुरी तरह जख्मी हो गया। इस दौरान उन युवकों ने होटल संचालक के दुकान में रखा खाने पीने का सामान भी सड़क पर फेंक दिया। इस गोलीबारी की घटना में घायल युवक को स्थानीय लोगों ने तत्काल सदर अस्पताल Samastipur में भर्ती करा दिया, जहां उसका इलाज किया जा रहा है। आपको बता दें कि विगत कुछ दिनों से जिला का सभी थाना क्षेत्र अशांत नजर आ रहा है। ऐसा एक भी दिन व एक भी ऐसा थाना नहीं है जहां रोजाना कोई ना कोई आपराधिक वारदात ना हो रही हो। वहीं जिला के सबसे रिहायशी इलाके में दिन दहाड़े इस तरह की घटना पुलिस या कार्यशैली पर भी प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। जानकारों की माने तो बदमाशों ने करीब एक दर्जन राउंड गोलियां चलाई है। अभी तक के लिए बस इतना ही। कुछ देर बाद हम फिर हाजिर होते हैं कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक बने रहिए NEWS20BIHARKIAWAZ के साथ। नमस्कार।
आपके यहाँ पे इंचार्ज कौन है? डॉक्टर साहब यहाँ ये
एक्चुअली मैं यहाँ से नहीं हूँ, मैं सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट से हूँ, तो मैं यहाँ पे
एंटीबायोटिक।
डायरेक्ट आएगी।